हार को हम स्वीकार किया।
हमारा मैनिफेस्टो में हम सर्व जनांगದ शांतिಯ तोಟ कन्नड़ में हम कहा, इधर सर्व सर्वधर्म समभाव जो बसवन्ना का जो स्लोगन लेके गया हम लोग लोग उसको माना है।
डेमोक्रेसी में हारना जीतना बड़ा बात नहीं है। हार को हम स्वीकार किया एंड एक विपक्ष के नाते हम लड़ाई लड़ेंगे एंड आने वाले दिन में जीतेंगे। हमारा टारगेट है 2024 24 में मोदी जी को 26 सीट हम लाएंगे।
मोदी ना होम मिनिस्टर कोई नहीं आया। अभी ये लोग ऐसा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल लीडर जैसा काम कर रहा है, तो जो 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 दर्शाता वो जो पोजीशन वो सब दर्शाता था, जो 40 परसेंट करप्शन लेके लोग करता था, वो दर्शाता था कैसा पैसा लूटा है।
ये रास्ता आपको लगता है सर एक नया रास्ता चुने हैं लोग कर्नाटक में?
नया रास्ता नहीं, साफ रास्ता चुन गया है। हम लोग भारतीय जनता पार्टी का जो झूठा वादा है और इन लोगों का नेगेटिव पॉलिटिक्स है और फिरका फरस्ती जो ताकत लेके लोग काम करता है, उसके खिलाफ अच्छा मैंडेट मिला है।
आपको क्या लगता है सर, आप पूरे देश में देखे हुए हैं, कर्नाटक से एक, एक, एक क्लियर मैंडेट का मैसेज यही पहला राज्य आपको मिला है, यहाँ से कुछ नया?
नहीं, क्लियर क्लियर मैंडेट तो मिला था, बहुत पहले मिला था क्लियर मैंडेट। क्लियर मैंडेट मिलने के बावजूद हमारा विधायकों को चोरी करके ये लोग सत्ता सरकार बनाया है। दो बार कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी ने सरकार में आया, दो बार भी विधायकों को चोरी करके किया है। इस बार लोग एक्सपेरिमेंट करने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए पूरा साफ मैंडेट दिया है।
आपको क्या लगता है सर, ये मैंडेट 2024 का जो लोकसभा है उसके लिए एक मैसेज है?
बिल्कुल 2024 और आने वाले जो चुनाव है तीन राज्यों में, इसके लिए साफ मैसेज दिया है, भारतीय जनता पार्टी सत्ता छोड़ के जाना है।
आपको क्या लगता है सर, कहीं कहीं ऐसा नहीं है कि लोग यहाँ का एक एजुकेटेड क्लास है, कर्नाटक को एक एजुकेटेड स्टेट माना जाता है, यहाँ का मैसेज बहुत फ़र्क देने वाला है सर?
काफ़ी फ़र्क होगा, क्योंकि ये लोग कर्नाटक का जो लोग का मैंडेट जो है उसमें साफ है, ये गुजरात मॉडल यूपी मॉडल चलने वाला नहीं है। ये स्वाभिमान का प्रश्न हुआ, कर्नाटक का जो स्वाभिमान है, इसलिए हमारा मैनिफेस्टो में हम सर्व जनांगದ शांतिಯ तोಟ कन्नड़ में हम कहा, इधर सर्व सर्वधर्म समभाव जो बसवन्ना का जो स्लोगन लेके गया हम लोग लोग उसको माना है।